सेक्शन 194R। चलो सेक्शन 194R क्या कहता है, जरा ध्यान से समझो। सेक्शन 194 कहता है deduction of tax on benefits और perquisites in respect of business और प्रोफेशन। कि भाई अगर तुम कोई बिजनेस और प्रोफेशन चला रहे हो और अगर तुमने कोई बेनिफिट्स दिया, किसे दिया, सामने वाले को, या कोई परक्विजिट्स दी, तो आपको TDS काटना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है जी काट लेंगे। वो मैंने कहा किस किस पे कटेगा, कैसे कैसे कटेगा, उन्होंने कहा पढ़ लो पूरा सेक्शन। इन्होंने कहा section 194R any person responsible for providing to a resident. तो विदेशियों का मत काटना, अगर कोई आईपीएल वगैरह वाले, ठीक है ना, किसी बाहर वाले व्यक्ति को, ठीक है ना, मतलब कि लेट सपोज करो ब्रेटली को, ठीक है ना, या किसी मैक्सवेल को कोई ऐसा परक्विजिट्स देते उसके लिए नहीं, किसके लिए, सिर्फ any person responsible for providing to a resident, to a resident, कि अगर आप किसी अपने रेजिडेंट को कुछ दे रहे हो, any benefits और perquisites whether convertible into money और नॉट. भाई कई बार ऐसा होगा कि तुम्हें 51,000 रुपए का चेक दे दिया और एक तुम्हारे को मोबाइल फोन दे दिया, तो यहां पर दोनों चीजें में हो सकता है, मनी में भी हो सकता है और विदाउट मनी में भी हो सकता है, ठीक है। और कई बार जैसे एप्पल का फोन है उसकी तो मार्केट वैल्यू पता लग जाएगी हमारे को, कई बार ऐसा गिफ्ट हो सकता है जिसकी मार्केट वैल्यू ना पता लगे। सर ऐसा कैसा गिफ्ट हो सकता है, मैंने कोई पुराना गिफ्ट उठा के दे दिया, ठीक है ना, कि भाई जो पुराना हो, बहुत पुराना, ठीक है ना, जैसे पेंटिंग बेची थी किसी गांधी परिवार ने बेची थी ना कुछ पेंटिंग वेंटिंग कुछ आया था ऐसा, तो कहता है whether convertible into money और not arising from business, ठीक है ना, अराइजिंग फ्रॉम बिजनेस और the exercise of a profession, ठीक है ना। तो कह रहा है कि भाई अगर आप कोई बेनिफिट या परक्विजिट्स देते हो, चाहे मनी में कन्वर्ट हो या ना हो, अराइजिंग फ्रॉम बिजनेस और the exercise of a profession, तो चाहे बिजनेस का हो चाहे profession, by such resident, pay कौन कर रहा है, रेजिडेंट भी, shall before providing such benefit. उसने कहा बाद में नहीं काटना TDS, बाद में नहीं काटना कि अगली 7 तारीख को जमा करा, कह रहा shall being providing such benefits और perquisites as the case may be to such resident, ensure, वो इंश्योर कर लेगा that tax has been deducted in respect of such benefits. क्या कह रहा है कि भाई आप ये इंश्योर कर लेना कि TAX डिडक्ट हो गया है उस बेनिफिट्स के लिए और perquisite at the rate of 10%। कितना भाई साहब, 10% TDS कटेगा। मतलब किसी ने मारुति गिफ्ट कर दी 6 लाख रुपए की, 60,000 रुपए TDS काट लो भाई। और ठीक है ना, 10% ऑफ the value और the aggregate value of such benefits और परक्विजिट्स। बोलो यहां तक क्लियर हुआ या नहीं? बोलो यहां तक।
सर मुझे एक चीज़ पूछनी थी।
जी जी
सर जैसे कि हमने किसी को जैसे मोबाइल फ़ोन या कार जैसे गिफ्ट किया,
हाँ
जैसे कि आपने बताया 6 लाख की वैल्यू हमने उस पर 60,000 का TDS काट के जमा कर दिया उसने।
हाँ
अब वो 60,000 का TDS जैसे सामने वाली पार्टी को तो कार मिल गई, तो उसको वो बेनिफिट वो ITR भरने पे मतलब मिलेगा, कैसे मिलेगा, या इसको इसे जमा कर दिया सिर्फ वो?
बिल्कुल बिल्कुल मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा भाई, TDS का पूरा बेनिफिट मिलता है, ठीक है। और क्या कोशिश करनी है ना, क्वेश्चंस हम लास्ट में बात करेंगे, क्योंकि नहीं तो क्लास डिस्टर्बेंस हो जाती है, ठीक है। अगर कोई ज्यादा बड़ा क्वेश्चन आ रहा होगा तो ठीक है, नहीं तो लास्ट में डिस्कस करेंगे।
ठीक है सर, ठीक है,
तो उन्होंने क्या बोला भाई, TDS तो जो भी कट रहा है, TDS का कंसेप्ट ही ये पढ़ाया था मैंने, TDS का कंसेप्ट पिछली क्लासों में क्या कहा था कि पहले ही काट लो, पहले ही काट लो, ठीक है।
ओके।
तो उन्होंने क्या बोला कि भाई TDS पहले ही कट जाना चाहिए। अब ये कह रहे हैं हमें मतलब नहीं, चाहे डॉक्टर अपनी जेब से दे TDS काट के या कंपनी काटे, लेकिन TDS 10% का पहले से ही कट जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या बोला, provided that in a case where the benefit और परक्यूजिट्स, कई बार हो सकता है कि भाई जो बेनिफिट्स दिया हमने, ठीक है ना, और कैश दिया नहीं उसमें, सिर्फ गाड़ी गाड़ी दे दी। अगर हमने गाड़ी दी 8 लाख रुपए की और 1 लाख रुपए का चेक दे रहे हैं, तो भाई सिंपल सी बात है, टोटल कितने का हो गया, 9 लाख रुपए का। 9 लाख रुपए पे 10% काट लो, 90,000, और 1 लाख रुपए का जो चेक दे रहे हो उसमें से उड़ा दो, 10,000 का ही चेक दो, ठीक है ना। लेकिन कई बार हो सकता है हम उसे कैश ना दे, ठीक है ना, हम उसे कैश ना दे, सिर्फ गाड़ी गाड़ी दे रहे हो, तो कह रहा है अगर तुम सिर्फ गाड़ी गाड़ी भी दे रहे हो उसे, तो भाई TDS ले लेना पहले से ही। तो क्या कहता है, provided that in a case where the benefits और perquisites as the case may be is wholly in kind और partly in cash and partly in kind. कई बार हो सकता है पूरी काइंड में हो या आधी काइंड में और आधी कैश में, but such part in cash is not sufficient, कि जो तुमने कैश में पैसा दिया है वो सफिशिएंट ही नहीं है कि जिससे आप अपना TDS रिकवर कर लो। To meet the liability of deduction of tax in respect of whole और such benefits or perquisites, the person responsible for providing such benefits or perquisites shall before releasing the benefits, मतलब कि गाड़ी उसके नाम कराने से पहले ensure that the tax required to be deducted has been paid in the respect of benefit or perquisite। भाई गाड़ी रजिस्ट्री बाद में कराइयो इसके नाम, गाड़ी की आरसी इसके नाम बाद में करियो, पहले TAX दे दे। मोबाइल फोन का बिल इसे बाद में हैंड ओवर करियो, पहले अपने को TAX दे दे। अगर तू TAX नहीं देगा तो दिक्कत आ जाएगी। क्लियर हो गई कहानी यहां तक? यस सर, यहां तक हमारी कहानी क्लियर है। अच्छा, अब तुम्हें मजा आ रहा है कि ये एक्ट ऐसे पढ़ रहे हो, हाँ, डायरेक्ट बियर एक्ट पढ़ रहे हो, हाँ समझ आ रहा है ऐसे बियर एक्ट पढ़ पा रहे हो जो मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, इसे बोलते हैं बियर एक्ट।
बेयर एक्ट मतलब बिल्कुल लो जैसा है ओरिजिनल। समझ पा रहे हो या नहीं? बोलो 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 बोलो, फटाफट बोलो यार। बेयर एक्ट समझ पा रहे हो? Yes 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 sir, पढ़ पा रहे हैं हम, इंटेलिजेंट हो गए। तो जब भी तुम्हें कोई सेक्शन समझना है ऐसे ही बेयर एक्ट खोल के बैठ जाना, ठीक है, देखते हैं कितना समझ आएगा। अब क्या कह रहा है, provided further that the provision of this section shall not apply. कह रहा है अगर किसी को गिफ्ट दिया 5,000 का एक मोबाइल दे दिया, ठीक है ना, 5,000 का एक मोबाइल दे दिया, या ये मान लो कि ग्रूमिंग जेम्स का भी जो कैंप लग रहा है लोनावला खंडाला, वो कैंप दे दिया, कितने का? 10,000 रुपए का। कह रहे छोड़ो, 5-10 हजार रुपए क्या TDS काटोगे, छोड़ो जाने दो। कहता है provided further that the provision of this section shall not apply in a case of resident where the value or aggregate value of benefit or perquisite provided or likely to be provided to the resident during the financial year does not exceed 20,000 rupees. कह रहा 20,000 रुपए तक का अगर गिफ्ट देते हो, 20,000 रुपए तक का अगर गिफ्ट देते हो तो आप TDS मत काटना। अब यहां पर समझ लो, कई लोग मेरे से क्वेश्चन करते हैं, सर मैंने ना गोल्ड का कॉइन दिया, मैंने ना सर अपने सेल्समैन को गोल्ड का कॉइन दिया। बेटा वैल्यू चेक कर ले, अगर तूने 20,000 रुपए से ऊपर का दिया तो TDS काटना पड़ेगा, 20,000 से कम का दिया तो TDS नहीं काटना पड़ेगा। क्लियर हो गई ये वाली कहानी? बोलो बोलो, क्लियर है ये वाली कहानी? अब एक क्वेश्चन और आएगा, अब एक क्वेश्चन ये आएगा, सर मैं तो छोटा सा बच्चा हूं, मेरी तो टर्नओवर ही 80 लाख है, क्या मेरे ऊपर भी TDS के प्रोविजन लगेंगे? नहीं। याद करो पिछली क्लास में पढ़ा रहा था मैं कि भाई TDS के प्रोविजन किस पे लगते हैं? कंपनी पर, पार्टनरशिप फर्म पर। अगर कोई इंडिविजुअल और एचयूएफ है उस पर TDS के प्रोविजन कब लगते हैं बताओ फटाफट। इंडिविजुअल और एचयूएफ पे TDS के प्रोविजन कब लगते हैं? इंडिविजुअल और एचयूएफ पे TDS के प्रोविजन कब लगते हैं? फटाफट से बोलो। इंडिविजुअल पे, हाँ, जब उसकी प्रीवियस ईयर में टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा हो जाए, प्रीवियस ईयर पे टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा हो जाए, या प्रोफेशनल के केस में 50 लाख से ज्यादा हो जाए, तो अगला प्रोविजो इसी के लिए है, प्रोवाइडेड आल्सो उसी के लिए है। आप उसे रीड करो, मैं उसे रीड करके नहीं पढ़ा रहा, ठीक है। सोनम गंभीर जी सैलरी की बात कर रही हो, महेंद्र कुमार सैलरी की, मैं समझ नहीं पाया क्या सैलरी की बात कर रहे हो, ठीक है। तो अगर प्रीवियस, अगला प्रोविजो पढ़ लो, मैं पढ़ा नहीं रहा हूं। That the provision of this section shall not apply to a person being an individual or HUF whose total turnover gross receipt does not exceed 1 crore or in the case of profession 50 lakh, ठीक है। ये तो हम पढ़ते ही आए, सब लोगों पे एप्लीकेबल होता है, तो यहाँ पर भी एप्लीकेबल होगा। जितेंद्र भारती जी हमारे साथ लोनावला के टूर पर जा रहे हैं अपनी फैमिली के साथ। जितेंद्र भारती जी वहीं पर मिलेंगे तुमसे, ठीक है ना, बड़ा मजा आएगा। हमारी तो ट्रेन भी सेम है, डिब्बा थोड़ा सा अलग है बस, है ना, डिब्बा हमारा एक आगे पीछे हो गया है, अदरवाइज ट्रेन हमारी सेम है, ठीक है ना
सर एक चीज पूछनी थी, ये जो 20,000 वाली लिमिट है
जी।
सर ये अगर एक कंपनी में उसके 100 डीलर हैं, उसने हर एक को 15-15 हजार रुपए का कॉइन दिया।
दे दो दे दो दे दो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये तो पर पर्सन होगी ना भाई साहब।
ठीक है जी,
हाँ ये तो पर पर्सन होगी ना, तो आप 100 के 100 को दे दो, ठीक है ना।
ठीक।
चलो
कपिल सर,
सर अगर मैं इसे सिर्फ एक लाइन में पूछना चाहूँ कि जैसे हमारा ये TDS है, तो TDS में ये सिर्फ है ना बिजनेस से अगर किसी को गिफ्ट दे रहे हैं या कोई भी किसी को गिफ्ट दे रहे हैं उसमें 20,000 से ऊपर भी ये TDS आएगा?
हाँ, अरे भाई साहब, अरे भाई साहब, अनुराग जैन जी के आज क्वेश्चन ज्यादा होंगे क्योंकि इन्होंने पिछली क्लास नहीं ली है, ठीक है भाई साहब। यहाँ पर जो TDS के प्रोविजन लगते हैं वो बिजनेस और प्रोफेशन पे ही लगते हैं मेनली, और उन बिजनेस और प्रोफेशंस पे लगते हैं जिनकी प्रीवियस ईयर में टर्नओवर 1 करोड़ से ऊपर थी, या प्रीवियस ईयर में टर्नओवर प्रोफेशन के केस में 50 लाख थी, या वो कंपनी है या वो पार्टनरशिप है। आप इंडिविजुअल जो मर्जी देते रहो, इन्हें क्या मतलब, 194R उस पर नहीं लगेगा, ठीक है। क्लियर हो गई कहानी। और ये सैलरी किसने लिख के भेजा था? सोनम गंभीर, क्या क्वेश्चन है पूरा लिखो जी।
कपिल सर, कपिल सर, हाँ, वो सैलरी सैलरी मैंने लिखा था सर आपसे जब लास्ट टाइम जब डिस्कशन हुआ था तो आपने कहा था कि सैलरी वाले केस के अंदर वो जो 1 CR वाली जो कंडीशन है वो एप्लीकेबल नहीं होगी सिर्फ सैलरी वाले केस में।
जी बिल्कुल नहीं होती। हाँ तो हाँ बस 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 वो नहीं होती, मैंने बोला था।
तो वही हमने वही सैलरी लिखा था मैंने।
अरे तो छोटा मत लिखा करो, बड़ा सा लिखा करो, ठीक है। पता नहीं सैलरी सैलरी लिख दो, ठीक है।
अच्छा अच्छा, okay okay sir, okay sir.
चलो चलो यहां तक क्लियर हो गया। हाँ सर ये क्लियर हो गया। तो section 194R sub section 1 is clear. Now section 2, 1 is clear, तो अब हम सब सेक्शन 2 पर आते हैं। तो सब सेक्शन 2 हमारा क्या कहता है? If any difficulty arise in giving effect to the provision of this section, कहता अगर इस प्रोविजन को लगाने के अंदर कोई दिक्कत आई ना, कोई हमारे को डिफिकल्टी आई, तो हम गाइडलाइंस इशू कर देंगे। हम क्या इशू कर देंगे? हम गाइडलाइंस इशू कर देंगे। मैंने कहा ठीक है जी, आप गाइडलाइंस इशू कर देना, ठीक है, आप गाइडलाइंस इशू कर देना। तो वही जो गाइडलाइंस है, ठीक है ना, वही जो गाइडलाइंस है वो हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं आपको वो गाइडलाइंस दिखाऊंगा कि हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है जी। क्लियर हो गया? हाँ सर क्लियर हो गया। सबसेक्शन 3 क्या कहता है? Every guideline issue by the board under subsection 2 shall as soon as may be after it is issued be laid down each house of the parliament. वो तो यही बात कह रहा है कि भाई जो भी गाइडलाइंस आएगी हम पार्लियामेंट के सामने रखेंगे, और also shall be binding on the income tax authority and on the person providing any such benefit और परक्विजिट्स, ठीक है, जो भी गाइडलाइंस होगी सब पर एप्लीकेबल होगी। एक्सप्लेनेशन क्या कह रहा है? For the purpose of this section the expression person responsible for providing means the person providing such benefit or perquisite in the case of company, the company itself including the principal officer thereof. बोलो सेक्शन का लॉ क्लियर है? अगर सेक्शन का लॉ क्लियर है तो मैं आपको अब इसका क्या बताने जा रहा हूं, इसका गाइडलाइंस, ठीक है। तो गाइडलाइंस पढ़नी है या गाइडलाइंस खुद पढ़ लोगे? गाइडलाइंस मैं पढ़ाऊं या पढ़ लोगे खुद? फटाफट बोलो, बोलो जी फटाफट, मुझे पढ़ानी है खुद पढ़ लोगे?
गाइडलाइंस मुझे पढ़ानी है, खुद पढ़ लोगे? हाँ, ये कह रहे पैसे दिए पूरे, ठीक है ना, ये कह रहे पैसे दिए हैं पूरे, हम क्यों पढ़ लेंगे, ठीक है ना। मनोहर मेहरा जी कह रहे खुद पढ़ लेंगे। चलो तो अगर फटाफट से पढ़ लेते हैं ना। ये गाइडलाइन जो है ना हमने अपनी मैगजीन में भी दी थी, जो मैगजीन पढ़ते हैं तो उन्हें पता होगा, जो मैगजीन नहीं पढ़ते उन्हें तो पाप लगेगा, मेरे को मैं क्या करूं, ठीक है ना। जिनकी मैगजीन एक्सपायर हो गई है, रिन्यू नहीं करा रहे, उन्हें पाप लगेगा, मुझे मत कहना, ठीक है। तो गाइडलाइंस क्या है? Guidelines issued by the CBDT for removal of difficulty in section 194 R2। R2 में ही तो बोला था गाइडलाइंस इशू करेंगे। हमने कहा बताओ भाई क्या गाइडलाइंस है, तो उन्होंने बोला सेक्शन 194R insert कब हुआ था? पहली बात समझ लो, फाइनेंस एक्ट 2022 से, फाइनेंस एक्ट 2022 से हुआ था, मतलब कि फाइनेंशियल ईयर 22-23 की, फाइनेंशियल ईयर 22-23 की BALANCE SHEET पर एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा, फटाफट बताओ। फाइनेंशियल ईयर 22-23 की जो BALANCE SHEET हम साइन कर रहे हैं, क्या उस पर एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा, फटाफट से बताओ। यस, उसी पर तो होगा सर, इसीलिए तो इस सेक्शन पे इतना जोर दे रहा हूं, बाकी सेक्शनों पे इतना जोर नहीं दिया। आपके सेल्स प्रमोशन के खर्चे, वो सारे खर्चे इसके अंदर आएंगे, ठीक है। तो कहता है where a person who is providing any benefit perquisite 20,000 से ऊपर TDS 10% काटेगा। किस पर एप्लीकेबल नहीं होगा ये सेक्शन, हमने तुम्हें पहले ही बता दिया, ठीक है ना। सम गाइडलाइंस इशूड की गई, सर्कुलर नंबर 12 है, तो सर्कुलर नंबर 12 को डाउनलोड करके देख सकते हो, अदरवाइज यहां से पढ़ लो। पहला क्या लिखा हुआ है, it is necessary to check whether the amount is taxable under clause 4 of section 28 before deducting tax under 194R। तो भाई इसका जो मेन सेक्शन है पीजीबीपी का, पीजीबीपी के जो सेक्शन होते हैं वो कहां से लेकर कहां तक होते हैं, फटाफट बताओ। पीजीबीपी के जो सेक्शन होते हैं वो कहां से लेकर कहां तक होते हैं, फटाफट बताओ। जब हम सेक्शन पढ़ेंगे बिजनेस और प्रोफेशन के, वो कहां से शुरू होंगे और कहां पे खत्म होंगे, फटाफट बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। किसी को पता है? किसी को पता है पीजीबी के सेक्शन कहां से शुरू होते हैं, कहां पे खत्म होते हैं? नहीं पता? अरे तुम भी। सेक्शन 28 से शुरू होंगे और 44 पे खत्म होंगे। तो सेक्शन 28 जो होता है बिजनेस एंड प्रोफेशन का पहला चार्जिंग सेक्शन होता है। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है कि भाई ये चीज बता दो कि जब हम 194 को लगा रहे हैं तो क्या हमें चेक करना है कि ये टैक्सेबल है या नहीं? उसने कहा नहीं, no, the deductor is not required to check it, just the deductor is liable to deduct the amount of TDS 10% as provided in 190. There is no required to check whether the amount is taxable or not in the hands of recipient. भाई हमने किसी रिसिपिएंट को कोई गिफ्ट दिया, कोई कुछ दिया, हमें ये चेक नहीं करना कि वो उसके हैंड्स में टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट इनकम है।
हमें ये चेक नहीं करना कि उसके हैंड में टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट है, हमें तो ये चेक करना है गिफ्ट दिया TDS काटो, गिफ्ट दिया TDS काटो। क्लियर हुई कहानी या नहीं हुई? हाँ सर ये क्लियर हो गई। अब ये कहता है it is necessary that the benefit और perquisite must be in kind. क्या ये जरूरी है कि ये इन काइंड में हो बेनिफिट और परक्विजिट्स? क्या कैश में हुआ तो नहीं कटेगा? उन्होंने कहा ऐसा नहीं है। कहता है first provision to subsection 194 clarify where the benefit or perquisite made wholly in kind or partly in cash और partly and the part in cash and less than the amount required to deduct, the deductor should ensure। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। Hence it is proved that the benefit or perquisite can be made, benefits or perquisites can be made in cash or in kind, in partly, किसी में भी हो सकता है। Where the benefit or perquisite in kind or partly in kind, this is not sufficient to meet, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। In such a case the person who is recipient or benefit would pay the tax in the form of advance tax. ये बड़ा इंपॉर्टेंट समझ लो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मार्क कर लो भाई से। सर क्या कर ले इसमें मार्क इंपॉर्टेंट, इसे जरा ध्यान से समझो। कहता है the person who is recipient of benefits और perquisites would pay tax in the form of advance tax. भाई अब मैं कह रहा हूं कि भाई मैं तो गिफ्ट दे सकता हूं तुम्हारे को, 8 लाख की गाड़ी दे दी मैंने तुम्हारे को, मैं TAX नहीं दूंगा। अब अगर तुम्हें गाड़ी लेनी है गिफ्ट वाली तो भाई TAX पहले जमा कर दो। अगर तुम TAX जमा कर दोगे, अगर तुम पहले TAX जमा कर दोगे तो मैं उस पर भरोसा कर लूंगा, तो मैं तुम्हें गाड़ी दे दूंगा, अदरवाइज मैं गाड़ी नहीं दूंगा। ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता कि भाई सैमसंग कंपनी ने बोला, ठीक है, सैमसंग कंपनी ने बोला अपने मोबाइल वालों को कि अगर तुमने 1 करोड़ की सेल कर दी तो एक गाड़ी दे देंगे। अब तुम 1 करोड़ की सेल कर गए और गाड़ी लेने पहुंच गए। अब उन्होंने कहा मैंने तो यही तो बोला था गाड़ी दे दूंगा, अब गाड़ी पर TDS जमा कराना है, या तो तू TDS जमा करा के लिया, अगर तू TDS जमा नहीं करा के लाएगा तो मैं गाड़ी की डिलीवरी नहीं दूंगा। तो व्यक्ति क्या करेगा, गाड़ी के चक्के तो खोलेगा नहीं, तो वो अपनी जेब से पहले TAX जमा कराएगा। तो क्या लिखा है, the deductor may rely on the declaration. जो डिडक्टर है मतलब जो कंपनी गिफ्ट दे रही है वो रिलाई करेगी किस पर, declaration along with a copy of advance tax payment challan provided by the recipient. तो रिसिपिएंट पहले एडवांस TAX का चलान देगा कि भाई साहब मैंने देखो एडवांस TAX जमा कर दिया, confirming that the tax required to be deducted on the benefit perquisite in the excess of part of cash in where the benefit of perquisite rendered partly in cash in kind has been deposited. This will be required to be reported in TDS return along with the challan number. This year form 26 also include provision of reporting such transaction. तो जब हम TDS की रिटर्न फाइल करेंगे 26Q, उसके अंदर इसका प्रोविजन आएगा। तो भाई जब 26Q return file करेंगे, कब करोगे सर रिटर्न फाइल?
रिटर्न फाइल जैसे ही हमारी जो क्लास होगी, अगली क्लास हमारी 29 अप्रैल को होगी, 29 अप्रैल के बाद जो मई की क्लास होगी, तो मई की फर्स्ट क्लास में हम TDS की रिटर्न फाइल करना शुरू करेंगे। और वहां पर ये प्रोविजन लिखा होगा कि भाई अगर 194R का TDS कटा है और TDS हमने जब नहीं काटा, सामने वाले व्यक्ति ने एडवांस में जमा कराया, तो उसकी रिपोर्टिंग कैसे करे। क्लियर हो गया? हाँ सर जी क्लियर हो गया। चलो, हाँ अनुराग जैन जी कह रहे सर अभी मजा आ रहा है। अरे तुमने तो मजा छोड़ दिया, मजा तो 6 हफ्ते पहले से आ रहा था, तुम तो लेट हो गए मजा लेने में, ठीक है ना। चलो तो अगला क्या है, is there any requirement to deduct TDS when the benefit or perquisite is in the form of capital asset? अरे भाई फॉर्म ऑफ कैपिटल एसेट्स क्या होता है, सारी कैपिटल एसेट्स होती है। तो उन्होंने कहा भाई साहब कैपिटल एसेट्स हो या कुछ भी हो, हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, तो हमारे को ना तो नेचर चेक करना कि वो टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट है, ना हमारे को ये चेक करना कि वो कैपिटल एसेट्स है या कौन सी एसेट्स है। क्लियर हो गई? तो भाई चाहे कैपिटल एसेट्स है चाहे कुछ भी है तभी होगा। Whether sales discount, cash discount and rebate are benefit or perquisites. फटाफट बताओ आंसर पढ़े बिना, इंपॉर्टेंट है। बोलो कि आपने कोई सेल्स डिस्काउंट दिया, कैश डिस्काउंट दिया, क्या वो बेनिफिट और परक्विजिट्स हैं या नहीं? फटाफट से बोलो। नो, अभी देख लेते हैं। Although sales discount, cash discount and rebate are benefit and perquisites, कह रहा है सेल्स डिस्काउंट, कैश डिस्काउंट ये बेनिफिट और परक्विजिट्स है, but it would be very difficult for the deductor to follow this practice. ये कह रहा है अगर हम किसी को सेल्स डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है ना, या कैश डिस्काउंट दे रहे हैं या कोई भी दे रहे हैं, वो है तो बेनिफिट और परक्विजिट, लेकिन ये पॉसिबल ही नहीं है कि हम इस पर डिडक्टर TDS काटे। To remove such difficulty, it is clarified that no tax is required to be deducted under section 194 on sales discount, cash discount. ठीक है। It is also clarified that in the case of distribution of free sample, the above relaxation would not apply. ठीक है। Few other cases are provided under this circular where above relaxation would not apply. ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई सेल्स डिस्काउंट पर मत लगाना, कैश डिस्काउंट पर मत लगाना, ठीक है ना, लेकिन अगर तुम कोई फ्री सैंपल्स दे रहे हो तो वहां पर ये रिलैक्सेशन नहीं मिलेगी। तो रिलैक्सेशन कहां पर दिया इन्होंने? इन्होंने रिलैक्सेशन दिया सेल्स डिस्काउंट पर, कैश डिस्काउंट पर। तो यहाँ पे एग्जांपल लिखा है, when a person gives incentive other than discount rebate in the form of cash or kind such as car, TV, computer, gold coin, mobile phone, etc. ठीक है, TDS आएगा। When a person sponsor a trip, अगर कोई ट्रिप करता है उसकी या उसके रिलेटिव की for achieving certain target. When a person provide free ticket for an event. When a person give medicine samples free to medical practitioners. ठीक है ना। तो ये सारे के सारी चीजें अगर आप किसी को फ्री सैंपल्स भी दे रहे हो या कुछ भी दे रहे हो तो भी उस पर आपको TDS काटना पड़ेगा। क्लियर है या नहीं? बोलो जी। चलो चले आगे। How is the valuation of benefits perquisites required to be carried on? इन्होंने क्या बोला कि भाई कैसे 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 बेनिफिट और परक्यूजिट्स की वैल्यूएशन करोगे, ठीक है ना। हाँ ठीक है। What is the valuation of benefit perquisites required to be carried on? कह रहे कैसे कैसे चेक करोगे भाई? उन्होंने कहा valuation would be based on the fair market value. वो कह रहे भाई उसकी फेयर मार्केट वैल्यू निकाल लेंगे, except in the following case. लेकिन कुछ केसेस में ऐसा होगा कि जो फेयर मार्केट वैल्यू ना निकाल पाए। तो हमने कहा कैसे? कह रहे था benefit perquisites provider has purchase the same before providing it to the recipient, value would be the purchase price. ठीक है ना भाई, the benefit perquisite provider has, पर उसने खरीदी तो होगी ना देने के लिए, तो जितने की उसने खरीदी वही उसका परचेज प्राइस हो गया, वही उसकी वैल्यू हो गई। The benefit perquisite provider manufacture such item, ऐसा हो सकता है कि वो मैन्युफैक्चरर कर रहा हो उस आइटम को, ठीक है ना। अब जैसे लेट सपोज करो, ये अनुराग जैन जी कह रहे हैं स्टैग की टेबल है, उन्होंने बोला सर स्टैग वालों के यहाँ ना INCOME TAX जीएसटी बढ़ा दो, वो तुम्हें स्टैग की टेबल गिफ्ट कर देंगे टेबल टेनिस की। अब वो स्टैग की टेबल खुद ही मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो उस वाले केस में परक्यूजिट्स की वैल्यू क्या होगी? तो उन्होंने कहा उस वाले केस में परक्यूजिट की वैल्यू होगी, value would be the amount normally charge by the manufacturer from its customer. तो भाई स्टैग की टेबल आती है मैन्युफैक्चरिंग होकर 30,000 की, लेकिन वो बेचते कस्टमर को 40,000 की है। तो अगर उन्होंने मुझे गिफ्ट दी स्टैग की टेबल तो वो 40,000 की ही मानी जाएगी, ठीक है ना, वो 40,000 की ही मानी जाएगी। समझ आई ये वाली बात या नहीं आई? बोलो जी, बोलो जी, समझ आई ये वाली? यस सर, ये वाली आ गई। ये वाला कंटेंट हमने कौन सी मैगजीन में दिया था? जुलाई 2022 की मैगजीन में दिया था। जिसने नहीं पढ़ा है तो वो पढ़ लेना जाके, ठीक है। चलो, note it is further clarified that the amount of GST would not be included while computing the value of benefit or perquisites. यहां पर ये कह रहे हैं भाई जीएसटी वाले अमाउंट को छोड़ देना, ठीक है ना, जीएसटी का अमाउंट मत कैलकुलेट करना जब आप वैल्यू ऑफ बेनिफिट और परक्विजिट देखो, ठीक है। चलो अब क्या कहता है, a product given by manufacturing company to social media influencer. Social media influencer मतलब मैं यूट्यूबर हूं, तो इस टैग की कंपनी मुझे क्या कह रही है कि चलो भाई तुम हमारा ऐड कर दो, ठीक है ना, और हम तुम्हें ये टेबल दे देंगे। For promoting the product by making audio और video and by the speaking about the product on social media platform, is the product given to such influencer is a benefit of perquisites. अब भाई उन्होंने मुझे अपना प्रोडक्ट कह रहे मेरी स्टैग की टेबल की मार्केटिंग कर दो, मैंने कहा मैंने तो देखी नहीं टेबल टेनिस कैसी होती है, पहले टेबल भिजवाओ मुझे, पहले जैसे ही मुझे टेबल भिजवाओगे उसके बैट भिजवाओगे तभी तो मार्केटिंग करूंगा।
अब उन्होंने वो मुझे मार्केटिंग के लिए भेज दिए, या मेरे को टी शर्ट दे दी किसी ने कि भाई ये टी शर्ट है रिवोक की टी शर्ट, अब ये KJ CLASSES वालों ने टी शर्ट दी है, अब ये टी शर्ट तुम्हें पता है कितने की है, 45,000 रुपए की टी शर्ट है, ठीक है। अब ये टी शर्ट उन्होंने मुझे दे दी, मैंने उनका ऐड कर दिया पहनकर, अब बताओ उतार के उन्हें वापस भेजनी है मुझे, या ये परक्यूजिट्स में आएगी या नहीं आएगी? फटाफट बताओ। ये टी शर्ट जो है 45,000 रुपए की है, पहली चीज ये सुन लो, और KJ CLASSES ने मुझे दी है। अब बताओ मैंने उनका ऐड कर दिया यहाँ से, अब ये परक्यूजिट्स में आएगी या नहीं आएगी? फटाफट बोलो, फटाफट फटाफट बोलो। ये कह रहे सर आएगी, सर आएगी, ठीक है ना। चल तो क्या लिखा हुआ है कि भाई ऐसा हो सकता है कि क्या ये टी शर्ट मैं वापस भेजूं या ना भेजूं, ठीक है। हो सकता है ना भाई टी शर्ट है पहन ली, जूते है पहन लिया, चश्मा है पहन लिया, मैं नहीं भेज रहा वापिस। उन्होंने कहा तुम ही रख लो, तुमने ऐड करा तुम ही रख लो, तुम्हारी गंदी टी शर्ट पहन ली तुमने, पसीने की बदबू आ गई, हम नहीं लेते वापिस। लेकिन अगर स्टैक की टेबल आई, उन्होंने कहा भाई इसे तो वापस भेज देना यार, तुझे फीस दे दी, अब इसे वापस भेज दे। कह रहे दो केस हो सकते हैं। तो क्या लिखा है, the fact is bifurcated into two cases. Firstly, if the product is returned by the social media influencer to manufacturing company, that it is treated as provision of service and the section 194 is not applicable. कि भाई जब मैंने तुम्हारे को वापस ही कर दी तो 194R काय का लगाओगे। Secondly, in case where the product is retained by the influencer, then such product would be treated as benefits. तो भाई अगर वो प्रोडक्ट रख लेगा सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर तो भाई उसमें 194R लग जाएगा, ठीक है ना। इसलिए भाई मैं तो जो मुझे प्रोडक्ट देता है उसी की मार्केटिंग करता हूँ, ठीक है ना, कि भाई मैं रखूंगा 194R लगा लो, ठीक है। क्लियर हो गई ये वाली कहानी? बोलो ये कहानी क्लियर है? यस सर ये कहानी क्लियर है। चलो अब ये कहता है whether reimbursement of out of pocket expenses incurred by the service provider in the course of rendering services benefit perquisites. अरे भाई कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहा था, ठीक है ना, और जैसे मान लो हम ऑडिट की सर्विस देते हैं, ऑडिट की सर्विस में होटल वोटल का बिल होता है हमारा, होटल का बिल है, ट्रांसपोर्ट का बिल है, ठीक है, तो ये होटल का बिल, ट्रांसपोर्ट का बिल हमें रिम्बर्स हो रहा है, क्या ये 194R में आएगा? फटाफट बोलो, क्या ये 194R में आएगा? क्या ये 194R में आएगा? फटाफट बोलो, फटाफट। हाँ जी, क्या ये 194R में आएगा? वो कह रहे नो, कह रहे where the invoice of service received in the name of company who is reimbursing expenses and the expenses is originally paid by the deductee to whom amount is to be reimbursed and recovered from the deductor, then it is treated that service is received by the company on only and section 194 is not applicable. भाई जब मैंने बिल किसके नाम पे बनवाया, होटल में गया बैंक ऑडिट करने, होटल में बैंक ऑडिट करने गया तो बिल बनवाया बैंक के नाम पर और बैंक को बिल भेज दिया कि भाई मेरा रिम्बर्स कर दे, तो भाई सिंपल सी बात है 194R क्यों लगाओगे, ठीक है। On the other hand where the invoice in the name of the person to whom expenses reimburse, in such a case 194R is applicable. तो भाई अगर किसी की रिम्बर्समेंट की पेमेंट ले रहे हो तो बिल कंपनी के नाम पे बनवाना, बिल किसके नाम पर बनवाना, कंपनी के नेम पर बनवाना जिससे रिम्बर्समेंट ले रहे हो। अगर अपने नाम पर बिल बनवा लिया तो 194R में TDS काटना पड़ेगा। एग्जाम्पल दिया है, Mister Alpha is rendering service to a company Aura Private Limited. Mister Alpha has incurred some expenses during his official visit to Mumbai are being reimbursed by the Aura, ठीक है ना। तो where the invoice is expense in the name 194 is not applicable, और अगर उसके नाम पर है तो 194R applicable होगा। क्लियर हो गई ये वाली कहानी? बोलो जी ये वाली कहानी क्लियर है? बोलो जी रिम्बर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस वाली कहानी क्लियर है या नहीं? बोलो भाई फटाफट, क्या रिम्बर्समेंट वाली कहानी क्लियर है? Answer is yes. अब ये कहता है is there, ठीक है ना, सुनो इसकी अप्रैल की भी मैगजीन होगी शायद, ठीक है, जिसमें होगा, चेक करना। क्या था, is there is a dealer conference to educate the dealers about the product of the company, is it benefit perquisites. अब हुआ क्या, डीलर्स ने क्या करा, कॉन्फ्रेंस करी। कहां पर कर रही है कॉन्फ्रेंस भाई? ग्रूमिंग जेम्स वाले कॉन्फ्रेंस कहां पर कर रहे हैं, किसी को पता है? फटाफट से बता दो कि ग्रूमिंग जेम्स की कॉन्फ्रेंस कहां पर हो रही है। अरे सर पता है, लोनावला और खंडाला में हो रही है। अब ये जो लोनावला खंडाला में कॉन्फ्रेंस हो रही है ग्रूमिंग जेम्स की, अब इसके अंदर हमने सारे डीलर्स को बुला लिया और सारे डीलर्स को बुलाकर, सारे जो लोग हैं उन्हें बुलाकर उन्हें बढ़िया से 4 स्टार 3 स्टार 5 स्टार में रखा और एक एक पे जो बिल आया वो 25-25 30-30 हजार का आया। बढ़िया रिसोर्ट में रोकेंगे 2 दिन तो भाई इतना बिल आएगा ही। अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि भाई अगर ये वाली कहानी चली तो अब इसे क्या मानोगे, क्या आप इसे बेनिफिट्स और परक्विजिट्स मानोगे या नहीं? बोलो जी। हम कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में बता रहे हैं, हाँ गोवा में कर रहे हैं, ठीक है ना, फटाफट बोलो। हाँ, तो उन्होंने कहा if such conference is conducted by providing incentive benefits, अगर कह रहे हैं अगर तुम ऐसी कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, किसके लिए कर रहे हो, Conducting benefit incentive to selected dealers customer who has achieved particular target, it would also applicable in following cases. क्या रहा भाई, आप पहले बताओ ना किसे दे रहे हो। अगर ये तुमने गोवा में इवेंट करी, किसी और में इवेंट करी, मालदीव्स में इवेंट करी, और तुमने कहा कि भाई तुमने टारगेट अचीव करा तो तुम्हें ये इवेंट मिल गया, तो 194R लगे। लेकिन अगर तुम सबके लिए कर रहे हो तो नहीं लगेगा। क्या था, expenses attributable to leisure trip और leisure component even if it is incidental to the dealer business conference. अगर आप उसे कोई ऐसी लेजर ट्रिप दे रहे हो, मतलब बढ़िया ट्रिप दे रहे हो, तो वो expenditure incurred for family members accompanying the person attending dealer business, आप उसके फैमिली मेंबर्स को दे रहे हो, ठीक है ना, तो 194R लगेगा। Expenditure on participant of dealer business for days which are on account of prior stay और over stay beyond the dates of such conference. उस कॉन्फ्रेंस से पहले अगर आप उसे स्टे करा रहे हो, बाद में स्टे करा रहे हो तो लगेगा। Although 194R is not applicable, किस केसेस में एप्लीकेबल नहीं होगा? On launch of new product, discussion as how the product is better than others. तो अब कंपनियां क्या करेगी, ये नीचे वाले ही पैरामीटर पे लेके जाएगी। अब हम जो ये लोनावला लेके जाएंगे तुम लोगों को कहेंगे हम तो अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं भाई साहब, किसी को गिफ्ट नहीं दे रहे। Obtaining order from the dealer customer, teaching sales technique, कि भाई वहां पे हम ऑर्डर बुक कर रहे हैं, सेल्स टेक्निक बता रहे हैं। एड्रेसिंग क्वेरी, अगर हम एड्रेस क्वेरी कर रहे हैं। Reconciliation of accounts with dealer. अगर ये चार सिचुएशंस आती हैं, अगर ये चार सिचुएशंस आती हैं तो उसमें 194R नहीं लगेगा। क्लियर है? ठीक है। अच्छा, कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज मेरे पढ़ाने से पहले ये हमारी मैगजीन में पढ़ ली थी? ये वाली सारी चीजें हमारी मैगजीन में कितने लोगों ने पहले पढ़ ली थी, बताओ? कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ी थी हमारी मैगजीन में? ये मैगजीन में आई हुई है जुलाई 2022 में, सारी गाइडलाइंस। कितने लोगों ने पढ़ी थी जुलाई 2022 में? लास्ट क्वेश्चन है, खत्म कर रहे हैं भाई। कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी? कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी? सारा डेटा है मेरे पास, बता दो मुझे। चलो लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्या है? This section is applicable from 1 जुलाई 2022। ये सेक्शन एप्लीकेबल कब से हुआ भाई? 1 जुलाई 2022। आया था फाइनेंस एक्ट से, आया था फाइनेंस एक्ट 2022 से, लेकिन एप्लीकेबल हुआ है 1 जुलाई 2022 से। For computing the aggregate amount of 20,000 threshold for the purpose of deducting TDS, whether the amount of benefit perquisites 1 अप्रैल 22 से 30 जून 2022 तक would be considered for threshold and whether the amount of TDS is required on such amount. अब अप्रैल मई जून में जो दे दिया, ठीक है ना। अप्रैल मई जून में जो दे दिया उसका क्या होगा? उन्होंने कहा the threshold of 20,000 is with respect to financial year, calculation of value of aggregate shall be counted from 1 अप्रैल 2022। कह रहा भाई आप जो 20,000 की लिमिट काउंट करोगे वो 1 अप्रैल 22 से करोगे। The benefit which has been provided on or before 30 June would not be subject to tax deducted under section 194R। इसे एग्जांपल से समझ लेते हैं क्या कहता है। कहता है benefit provided up to 30 June 15,000, benefit provided as on 15 July 8,000। अब यहाँ पर 30 जून तक 15 दिया, 15 जुलाई को 8,000 दिया, तो यहाँ पर जो TDS कटेगा, यहाँ पर जो TDS कटेगा, लिमिट क्रॉस हो गई भाई 23,000, 20,000 से ज्यादा की लिमिट चली गई है, तो आपको इस 8,000 रुपए पे, क्योंकि 15 तक तो कुछ कर ही नहीं सकते थे, हमारा लो ही नहीं था, 8,000 रुपए पे 800 रुपए TDS काटना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा वाला एग्जाम्पल क्या है, उसमें हमने 25,000 रुपए तक दे दिया और 15 अप्रैल के बाद 5,000 दिया, तो इस वाले केस में भाई 30 जून तक जो तुमने दे दिया सो दे दिया, आप इस 5,000 रुपए पे काट लो। क्लियर हो गया? तो आपको अब जब आप 30 अप्रैल में बैठ कर TDS काटने वाले होंगे तो आपको ये बेनिफिट्स की बात देख लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो जिन लोगों ने मैगजीन नहीं ली है तो भाई वो ले ले मैगजीन। ये वाली इंफॉर्मेशन आप अगर देखोगे तो मैंने ये जुलाई की मैगजीन है मेरे हाथ में, तो जुलाई की मैगजीन में आप लोगों को ये वाला टॉपिक हमने पहले से ही करके दे दिया था, ठीक है। चलो।